माफिया और राजनेता मुक्तार अंसारी की मौत कैसे हुई थी? क्या हाट अटेक की वज़े से जान गई थी? या फिर मुक्तार अंसारी को जहर दिया गया था जैसा की आरोब बार-बार परिवार के लोग लगा रहे हैं? तो अब इन सभी सवालों पर फुल स्टॉप लग गया है क्योंकि बहुत बड़ा खुलासा हुआ है मजिस्ट्रिल जांच रिपॉर्ट के बाद इस रिपॉर्ट के मुताबिक मुक्तार अंसारी की मौत की वजह हार्ट अटेक है न की जहर जो आरोब परिवार की ओर से बार-बार लगाये जाते रहे हैं अभी तक मजिस्ट्रिल जांच रिपॉर्ट पाइच महीने बाद आई है और इस रिपॉर्ट में साफ साफ कहा गया है कि हार्ट अटेक की वजह से मुक्तार अंसारी की जान गई है 28 मार्च की शाम मुक्तार अंसारी बैरक में अचाना की बेहोश होकर गिर गया जसके बाद उसे अस्पताल ले जा गया जहां पर उसकी मौत हो गई डॉक्टर्स ने मौत के पुष्टी की परिजनों ने कहा कि मुक्तार अंसारी को स्लो पॉईजन दिया गया और जहर की वजह से उनकी जान गई है उनकी हत्या की गई है हालांकि मुक्तार अंसारी का पोस्ट मौटम भी हुआ था पांच डॉक्टर्स के पैनल ने पोस्ट मौटम किया था वीडियो ग्राफिक के साथ और पोस्ट मौटम रिपोर्ट में भी हाट अटक की बात सामने आई थी लेकिन परिवार को ये बात मंजूर नहीं थी परिवार ने अदालत का दर्वाजा खट-खटाया और अदालत के आदेश पर ही मजिस्ट्रियल जांच के शर्वात की गई अब पांच महीने बाद ये जांच पूरी हो गई है डीम ने रिपोर्ट शासन को सौम दी है और इस रिपोर्ट में भी यही बात लिखी गई है कि हाट अटक की वज़े से ही मुकतार अंसारी की जान गई है इस रिपोर्ट को तयार करने के दोरान सौस जादा लोगों के बयान दर्च किये गए वहीं बैरक में चना गुड और नमक मिला था खाने के सामगरी मिली थी उन तमाम खाने के सामगरीों के सैंपल लिए गया उनके भी जांच की गई और उन जांच रिपोर्ट को भी इस रिपोर्ट में सनलगन किया गया है जहर की कहीं से कोई पुष्टी नहीं हुई ना तो मुकतार अंसारी की बॉड़ी में ना खाने पीने के किसी चीज में और यहीं वज़े कि अब मजिस्ट्रियल जांच में सामने आ गया है किसी मौथ हाटा टेक से हुई थी जहर देने से नहीं पाँच महिने के अंतराल में जो जांच जिला पिरसासन बाना ने की है उसकी रिपोर्ट में यह स्पश्ट है क्योंकि वह रिपोर्ट में जांच समीती ने जेल के अधिकारियों से लेकर के और उसे सासन को भीद दिया गया है। जिसमें इस पश्ठ है कि मुक्तार अंसारी की मोत हाट अटेक से हुए बलकि जहर देने से नहीं हुए थी। उमा संकर मिसरा न्यूजेटिन के लिए बांदा।